Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको off shoulder flare top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक है और एक मीटर मैंने अस्तर लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम अस्तर पर इसकी कटिंग करेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने सत्रह इंच की रखी है। हम मेन फैब्रिक में इसकी लंबाई बढ़ा देंगे। अभी ऊपर से हमें इसमें चेस्ट का मेजरमेंट लेना होगा। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड करना है सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है। यहाँ से हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। और ऊपर से एक निशान हमें 12 इंच पर लगाना है कमर की चौड़ाई के लिए, क्योंकि ये हमारा off shoulder टॉप है इसलिए हमें 12 इंच पर ही निशान लगाना है कमर की चौड़ाई के लिए। और यहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है। अभी नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें आप तीन इंच या फिर चार इंच भी एक्स्ट्रा रख सकते हैं। जितना ज़्यादा आपको फ्लेयर चाहिए उतना आप निशान लगा सकते हैं। तो अस्तर में मैंने तीन इंच ही एक्स्ट्रा रखा है और साइड से हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी होगी। बस इतने ही हमें मेज़रमेंट लेने हैं। अभी इसे हम खोल देंगे तो ये कुछ इस तरह से आएंगे दो पार्ट। अभी हम इसकी कटिंग मेन फैब्रिक के ऊपर करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और ऊपर की साइड है वो भी बंद वाली साइड है और नीचे से इसकी जो दोनों साइड है वो खुली हुई है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है। अभी इसके ऊपर हमें जो अस्तर वाला पार्ट है उसे रख देना है और जैसे हमने इसकी कटिंग की है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी मार्किंग कर देनी है, यानी कि लाइन ड्रॉ कर देनी है। लेकिन ध्यान रहे नीचे से हमें इसकी लंबाई बढ़ानी होगी। अभी खुली हुई साइड से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और इसमें हमें हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर देना है नीचे की तरफ से। अभी जितनी हमारी अस्तर की लंबाई है उससे हमें मेन फैब्रिक की लंबाई दो या तीन इंच एक्स्ट्रा लेनी होगी। तो टोटल मैंने बीस इंच की लंबाई रखी है। अभी जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसे कट कर देना है। जितना ज़्यादा आपको फ्लेयर चाहिए उतना ज़्यादा आप नीचे की तरफ से इसकी चौड़ाई बढ़ा सकते हैं। अभी जो ऊपर से बंद वाली साइड है उसे भी हमें कट करके अलग कर देना है। तो ये हमारे दो पीस हो जाएंगे फ्रंट और बैक के लिए। तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। इसमें मैं अस्तर नहीं लगा रही हूँ, आप चाहे तो इसमें अस्तर भी अटैच कर सकते हैं।
जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और स्लीव की जो लंबाई है वो मैंने पंद्रह इंच की रखी है, ये चौदह इंच की हमारी रेडी होगी। अभी ऊपर से जितनी भी आपकी स्लीव की चौड़ाई यानी कि जितना आपका आर्म राउंड है उतना आपको लेना है और उसमें भी दो इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है और नीचे से भी हम जितना एक्स्ट्रा फ्लेयर रखना चाहते हैं उतना फैब्रिक ज़्यादा ले सकते हैं। तो मैंने दस इंच का फैब्रिक लिया हुआ है। अभी नीचे से ऊपर की तरफ हमें डेढ़ या फिर दो इंच पर निशान लगाना है और इसमें भी हमें हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर देना है नीचे की तरफ से। अभी इसे हम कट कर देंगे। तो स्लीव में भी आप जितना ज़्यादा घेर रखना चाहते हैं उतनी ज़्यादा आप स्लीव की चौड़ाई रख सकते हैं नीचे की तरफ से। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग कर ली है और ये मेरी दो स्लीव है। अभी सबसे पहले हमें मेन फैब्रिक को रखना है और उसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है और ऊपर की तरफ से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से जो दूसरा पार्ट है उसके ऊपर भी हम अस्तर को रखेंगे और ऊपर की तरफ से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। दोनों पार्ट्स में हमें ऊपर की तरफ सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने ऊपर की तरफ से इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही पार्ट्स में। अभी जो अस्तर वाला पार्ट है उसे हमें उल्टी तरफ पर पलट देना है, यानी अस्तर को हमें उल्टी साइड पर पलट देना है और इसके ऊपर हमें एक कवर सिलाई लगा देनी है। और जो दूसरा वाला पार्ट है उसके अस्तर को भी हम उल्टी साइड पर पलट देंगे और इसके ऊपर हम कवर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने दोनों पार्ट्स में कवर सिलाई लगा दी है। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और ऊपर से पहले हम छः इंच तक एक निशान लगा लेंगे। छः इंच या फिर पाँच इंच तक आप निशान लगा सकते हैं। अभी जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ पर हमें दो इंच का गैप रखते हुए इसमें फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो छः इंच तक ही हम इसमें सिलाई लगाएंगे और इसी तरह से दूसरी साइड भी हम छः इंच पर निशान लगा लेंगे और दो इंच का गैप रखते हुए हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे छः इंच तक। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहीं तक मैंने सिलाई लगाई है। अभी जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ पर हमें छोटा सा कट लगाना है। दोनों साइड पर हम छोटा सा कट लगाएंगे। तो बिल्कुल छोटा सा ही हमें कट लगाना है। उसके बाद जो हमारा मेन वाला फैब्रिक है उसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। तो जहाँ पे हमने कट लगाया है वहीं से हमें सिलाई को शुरू करना है और नीचे तक हमें इसमें सिलाई लगा देनी है हाफ इंच का गैप रखते हुए। उसके बाद हम मेन फैब्रिक को अंदर की तरफ कर लेंगे और जो हमारा अस्तर है उसमें हम सिलाई लगाएंगे। इसी तरह से दूसरी साइड भी पहले हम मेन फैब्रिक में सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम अस्तर में सिलाई लगाएंगे ऊपर से नीचे तक।
उसके बाद जो हमारा अस्तर वाला फैब्रिक है उसकी बॉर्डर को हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। और मेन फैब्रिक में हम अभी सिलाई नहीं लगाएंगे, इसमें हम पाइपिंग लगाने वाले हैं, इसलिए हमें इसे ऐसे ही छोड़ देना है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और ये जो हमारा मेन फैब्रिक है वो हमारा अंदर की तरफ हो गया है। अभी इसे हम सीधा करेंगे तभी हमें पता चलेगा। इसे हमें सीधा कर लेना है। तो देख सकते हैं आप, ये दोनों ही फैब्रिक अलग-अलग हो चुके हैं। इस तरह से हमारे दोनों फैब्रिक बिल्कुल अलग-अलग रहेंगे। अभी हम ऊपर की जो बॉर्डर है उसे हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे और थोड़ी सी जगह हमें इसमें खुली रखनी है इलास्टिक को पास करने के लिए। हम इसमें से इलास्टिक पास करने वाले हैं और जो साइड में हमने सिलाई लगाई है उसे हमें दोनों किनारे के ऊपर कर देना है। उसके बाद हमें हाफ इंच अंदर की तरफ करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो ये सिलाई बहुत ही फिनिशिंग से आएगी। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और थोड़ी सी जगह मैंने खुली रखी है इलास्टिक को पास करने के लिए। अभी ये मैंने पतला इलास्टिक लिया हुआ है, तो इसकी लंबाई आपको अपनी चेस्ट के अकॉर्डिंग लेनी है। अगर आपकी चेस्ट बत्तीस इंच की है तो इसकी लंबाई आपको तीस इंच लेनी है और चौंतीस इंच की है तो आपको इसकी लंबाई बत्तीस इंच लेनी है। जितनी भी आपकी चेस्ट का मेजरमेंट है उसका आपको दो या तीन इंच कम का इलास्टिक लेना है। तो मैंने तीस इंच का इलास्टिक लिया हुआ है। अभी हमने जो थोड़ी सी जगह खुली हुई छोड़ी है उसमें से हमें सेफ्टी पिन की मदद से इस इलास्टिक को पास कर देना है। उसके बाद हम दोनों इलास्टिक को जॉइंट करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे और जो थोड़ी सी जगह खुली रखी है उसके ऊपर भी हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इलास्टिक को पास कर लिया है। अभी हमें स्लीव को लेना है और ऊपर से जो इसकी बॉर्डर है उसे पहले हम एक बार फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हम इसे दोबारा से हाफ इंच तक फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है, क्योंकि हम इसमें भी केसी बनाएंगे। इसी तरह से जो दूसरी स्लीव है उसकी बॉर्डर को भी पहले हम एक बार फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम इसे दोबारा फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें से इलास्टिक को पास करेंगे। तो ये वही मैंने पतला वाला इलास्टिक लिया हुआ है। अभी इसकी लंबाई भी आपको उतनी लेनी है जितनी आपकी स्लीव की चौड़ाई है, उसमें दो इंच कम का इलास्टिक रखिएगा। तो मेरी दस इंच स्लीव की चौड़ाई है तो मैंने आठ इंच का इलास्टिक लिया हुआ है। अभी इसे भी हम सेफ्टी पिन की मदद से जो हमने केसी बनाई है उसमें से पास कर लेंगे। उसके बाद हमें इसे दोनों साइड से लॉक कर देना है, क्योंकि हमारा इलास्टिक बाहर ना निकल जाए। तो दोनों साइड से हमें इसे लॉक कर देना है सिलाई लगाते हुए। और इसी तरह से दूसरी स्लीव के ऊपर भी हम इलास्टिक को पास कर लेंगे। तो देखिए मैंने इलास्टिक को पास कर लिया है।
अभी साइड से हम हाफ इंच का गैप रखते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो हमें सिर्फ हाफ इंच का ही गैप रखना है और इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देनी है दोनों ही स्लीव में। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अभी जो हमारी टॉप की साइड की सिलाई है और जो हमारी स्लीव की साइड की सिलाई है, उन दोनों सिलाई को हमें एक साथ मिलाना है। स्लीव को हम सीधा कर लेंगे और जो हमारी स्लीव की साइड की सिलाई है, जो बीच वाला फिटिंग वाला फैब्रिक है, उसे हमें दोनों साइड पर कर लेना है। उसके बाद जो टॉप की साइड की सिलाई और स्लीव की साइड की सिलाई दोनों को मिलाते हुए हाफ इंच तक हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये स्लीव हमारी अटैच हो जाएगी और इसी तरह से दूसरी स्लीव भी हम अटैच कर लेंगे। तो टॉप की साइड की सिलाई और स्लीव की साइड की सिलाई दोनों को मिलाते हुए हमें हाफ इंच तक इसमें सिलाई लगानी है। तो ये दोनों ही स्लीव हमारी अटैच हो जाएंगी और ये बिल्कुल अलग रहेंगी टॉप के साथ ही। तो देखिए मैंने दोनों स्लीव को अटैच कर लिया है और ये कुछ इस तरह से खुली हुई नज़र आएंगी। अभी हम नीचे की तरफ इसमें पाइपिंग अटैच करेंगे। तो आप अपनी पसंद से कोई भी कॉन्ट्रास्ट कलर में पाइपिंग अटैच कर सकते हैं। तो मैंने ये कॉन्ट्रास्ट कलर में फैब्रिक लिया हुआ है। इसकी हमें तिरछी पट्टी कट करके एक दूसरे के साथ जॉइंट कर लेनी है। उसके बाद इसकी बॉर्डर को फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड कर लेंगे और हमें इसे उल्टी साइड से नीचे का जो घेरा है उसके ऊपर अटैच करना है। तो ध्यान रहे पाइपिंग को आपको उल्टी साइड से ही अटैच करना है। तो पहले पाइपिंग को डबल फोल्ड कर लेना है और उल्टी साइड से हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। और इसी तरह से जो हमारी स्लीव है उसे भी हमें उल्टी साइड से ही इस पाइपिंग को अटैच करना है। तो ध्यान रहे ये पाइपिंग पहले हम फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे और उल्टी साइड से ही हम इसे सिलाई लगाएंगे। पाइपिंग में डबल फोल्ड करते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है उल्टी साइड से पूरे घेरे में। इसी तरह से दूसरी स्लीव पर भी हम उल्टी साइड से पाइपिंग अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे उल्टी साइड से सिलाई लगा दी है पूरे घेरे में। अभी इस पाइपिंग को पहले हम नीचे की तरफ करते हुए इसके ऊपर एक कवर सिलाई लगा लेंगे। कवर सिलाई लगाने से क्या होगा कि ये पट्टी हमारी अच्छे से सीधी साइड पर पलट जाएगी। कवर सिलाई लगाने के बाद ही हमें इसे सीधी साइड पर पलट देना है और पूरी पट्टी में हमें सिलाई लगा देनी है। ध्यान रहे कवर सिलाई लगाने के बाद ही हमें इसे सीधी साइड पर पलटना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये हमारी आसानी से पट्टी सीधी साइड पर टर्न हो जाएगी। और इसी तरह से हमें स्लीव के ऊपर भी पहले इसमें कवर सिलाई लगानी है पट्टी को नीचे की तरफ करते हुए। उसके बाद हमें इसे सीधी साइड पर पलट देना है।
कवर सिलाई लगाने के बाद ही हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलटना है। तो देखिए मैंने पाइपिंग अटैच कर ली है, टॉप पार्ट में भी और स्लीव में भी मैंने पाइपिंग अटैच कर ली है। और इसी के साथ ही हमारा off shoulder flare top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.